Zom 100 episode number 6 के शुरुआत में ही हमें दिखाया जाता है कि जो ज़ॉम्बीज थे वो कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुके थे शहर में। लेकिन उसी तरफ जो आकिरा और केंचो थे वो दोनों चले जाते हैं कि एक्सपेंसिव वॉच शॉप में, जहां पर जाने के बाद जो आकिरा था उसको एक गोल्ड वॉच काफ़ी पसंद आ जाता है और वो उसको पहन के फ्लेक्स मारने लगता है। लेकिन उसी तरफ जो केंचो था उसको भी एक वॉच पसंद आता है, लेकिन वो वॉच था 9 मिलियन येन का, जो देखने के बाद दोनों का ही हालत खराब हो जाता है। लेकिन अभी उनको रोकने वाला कौन ही था, तो दोनों ही वॉच वगैरह पहन के और मस्त से पोज वोज मार के फोटो खिंचाने लगता है और अपना एक बकेट लिस्ट भी कंप्लीट कर लेता है। और फिर सीन शिफ्ट होकर हमें रात का सीन दिखाया जाता है, जहां पे आखिर को पता चलता है कि उनका जो वाटर सप्लाई था, जो टैंक था, वो पूरी तरीके से खाली हो चुका है। और फिर केंचो भी कहता है कि हाँ, हमारा जो पूरा सिटी है वो एकदम डार्क है, इसका मतलब कि जो पूरा सिटी है उसमें इलेक्ट्रिसिटी एकदम कट हो चुका है, जिसकी वजह से पंप भी नहीं चल रहा है। इसका मतलब यही हो सकता है कि इस पूरे बड़े सिटी में सिर्फ हम लोग ही जिंदा है और अगर ऐसा ही चलता रहा तो जल्दी हमें खाने पीने का भी दिक्कत होना चालू हो जाएगा। तो अभी टाइम आ चुका है कि हमें अपने सर्वाइवल को सीरियसली लेना होगा। और ये सब सुनने के बाद जो आखिरा था वो सोचने लगता है कि हम क्या कर सकते हैं, क्या हम फार्मिंग करें या फिर हम किसी रैमन शॉप में चले जाए, लेकिन उसे कुछ भी सूझता नहीं है। और फिर वो आसमान की तरफ देखता है और वो एकदम शॉक हो जाता है, क्योंकि जो आसमान था वहां पे बहुत सारे स्टार्स थे और आसमान काफी सुंदर लग रहा था। इवन केंचो को भी ये नाइट स्काई काफी पसंद आता है। लेकिन तभी आकिरा को एकदम से नॉस्टैल्जिक फील होता है। वो याद करता है अपने मम्मी और पापा के साथ गांव में बिताए हुए दिन, जहां पे वो आसमान को ऐसे ही देखता था और आसमान इतना ही सुंदर हुआ करता था। जो वहां पे केंचो था वो आकिरा को दिलासा देता है कि तुम चिंता मत करो, तुम्हारे पेरेंट्स अभी भी जिंदा हो गए। और ये सुनने के बाद ही जो आकिरा था वो डिसाइड कर लेता है कि अभी उसको आगे अपने गांव ही जाना है, गुनमा। और अगले दिन सुबह ही वो दोनों गुनमा जाने के लिए अपना पैकिंग चालू कर देते हैं। जो केंचो था वो कुछ ज्यादा ही पैक कर लेता है, लेकिन फिर जो आकिरा था वो लास्ट टाइम के लिए अपने रूम में जाता है, जहां पे जाके वो अपने कॉलेज लाइफ, अपने जॉब लाइफ और फाइनली टोक्यो को बाय बाय कहता है। और अगले ही सीन में वो और केंचो अपने बाइक में बैठ के निकल पड़ते हैं गुनमा के लिए, जहां पे जाने के लिए उनको लगभग 4-5 घंटे का ड्राइविंग तो लगेगा ही। इसीलिए जो आकिरा था उसके दिमाग में कुछ और ही चल रहा था, और वो था कि उसे एक लग्जरी बेड चाहिए, एक ऐसा जगह चाहिए जहां पे वो मस्ती कर पाएगा और साथ ही साथ वो प्रोटेक्टेड भी रहेगा, और वो है एक ट्रैवल वैन। और उसकी खोज में वो चला जाता है एक कैंपिंग कार शो में। लेकिन जैसे ही वो दोनों आगे बढ़ते हैं उनको ऐसा फील होता है कि साइड में भी मानो कोई है, और जैसे ही वो लोग साइड देखते हैं वहां पे और कोई नहीं बल्कि शिजुका थी। लाइक वो लोग फिर से मिल चुके थे। और ये कोइंसिडेंस देखने के बाद आकिरा शिजुका दोनों ही काफी ज्यादा शौक थे। और जो आकिरा था वो अपने दिमाग में सोचने लगता है कि देखो ये कोइंसिडेंस नहीं हो सकता, ये शायद हमारी किस्मत में लिखा हुआ है, नहीं तो हम एक साथ इतने बार कैसे मिल सकते हैं। लेकिन फिर भी जो आकिरा था वो अपने आप को कंट्रोल करता है और शिजुका को ऑफर करता है कि चलो तुम भी हमारे साथ घूमना चलो। लेकिन वहीं पे जो शिजुका थी वो एकदम उसके मुंह के ऊपर ही रिजेक्ट कर देती है और कहती है कि देखो मुझे कोई भी ग्रुपिंग या फिर कोई भी अलायंस की जरूरत नहीं है। और ये सुनने के बाद जो आकिरा था उसके मानो एकदम दिल ही टूट जाता है। लेकिन फिर शिजुका और केंचो आगे बढ़ते हैं अपने लिए एक प्रॉपर आरवी कार ढूंढने के लिए। लेकिन जो मेन प्रॉब्लम था वो था कि शिजुका के पास अभी भी अपना लाइसेंस ही नहीं था, लेकिन उसी तरफ जो केंचो था वो पूछता है कि तुम्हें इतना आइडिया कैसे हुआ, और फिर शिजुका बताती है कि उसने लगभग सौ ज़ॉम्बी रिलेटेड मूवी देखा है। और फिर वो एक कंक्लूजन पर आए कि आरवी कार ट्रांसपोर्ट के लिए बेस्ट होता है ऐसे ज़ॉम्बी एपोकलिप्स के लिए। और ये सुनने के बाद ही जो आकिरा था वो एकदम साथ और कहता है कि हाँ हाँ मैंने भी सेम चीज़ कहा है, इसलिए क्यों ना तुम भी हमारे साथ ज्वाइन हो जाओ। और ये सुनते ही जो वहाँ पे शिजुका थी वो फिर से उसके मुंह पर रिजेक्ट कर देती है। लेकिन इस बार केंचो भी आकिरा के साथ में आता है और कहता है कि देखो तुम्हारे पास तो लाइसेंस भी नहीं है, तो तुम्हें हमारे साथ ही चलना चाहिए, उसी प्रकार से हम टीम अप करेंगे और एक स्ट्रॉन्ग टीम बन पाएंगे, तभी तुम भी सेफ रह पाओगे। और ये सब सुनने के बाद जो वहाँ पे शिजुका थी वो फाइनली अग्री कर जाती है। और फिर वो तीनों फाइनली उस स्टोर के अंदर घुसते हैं और केंचो और आकिरा आरवी व्हीकल्स को देख के एकदम क्रेजी हो जाता है। केंचो तो इवन एक आरवी व्हीकल के अंदर जो जेकूजी था वहां पर नहाने भी लगता है। लेकिन उसी तरफ जो शिजुका थी वो काफी ज्यादा सीरियस थी और फिर फाइनली वो एक ऐसा कार ढूंढ निकालती है जो कि ड्यूरेबल भी था, काफी ज्यादा सिक्योर भी था और ऑफ रोड में भी आराम से चल सकता था। और उसी तरफ जो आकिरा और केंचो था वो लोग तो एकदम एक लग्जरी वैन ढूंढ निकालते हैं। लेकिन फिर जो शिजुका थी वो उनको कहता है कि नहीं हमें ऐसा नहीं बल्कि कुछ ऐसा चाहिए। लेकिन वो कार को देखने के बाद ही आकिरा का मूड एकदम डाउन हो जाता है और वो शिजुका के मुंह में ही बोल देता है कि नहीं हम ऐसा नॉर्मल दिखने वाला आरवी तो बिल्कुल भी नहीं लेने वाले। और ये सुनने के बाद जो शिजुका थी उनके बीच में एकदम से बहस होने लगता है। जो वहाँ पे आकिरा था वो कहता है कि हमें कोई बढ़िया सा कार लेना होगा जो कि बहुत ज़्यादा मॉडर्न भी हो। और इसी तरफ जो केंचो था वो भी शिजुका को समझाती है कि देखो अगर हम नॉर्मली रूल्स वाइज सब मेंटेन करते रहे तो हमारा लाइफ बहुत ज़्यादा बोरिंग हो जाएगा, हमें कुछ अच्छा सा और नया सा ट्राई करना होगा। और उसी तरफ जो शिजुका थी वो भी थोड़ा इस तरफ उस तरफ देखती है और तभी उसका आंख जाता है एक मिनी वैन की तरफ। और वो जो वैन था वो बहुत ही सुंदर तरीके से डेकोरेटेड था, मानो कि एक लग्जरी होटल हो। और वो देखने के बाद शिजुका को बहुत ही ज़्यादा पसंद आ जाता है, जो देखने के बाद आकिरा और केंचो को बहुत ज़्यादा मजा आता है। और वो लोग डिस्कस करने लगते हैं कि फाइनली उनको कौन सा कार लेना चाहिए। लेकिन तभी पीछे से आवाज़ आता है और हमें दिखाया जाता है कि जो पूरा स्टोर था उसका गैलरी ज़ॉम्बीज से भर चुका था। जो आकिरा, केंचो और शिजुका थे तीनों ही जो सबसे करीबी वाला वैन था उसके अंदर चले जाते हैं और जो ज़ॉम्बी था वो पूरी तरीके से उनके वैन को घेर लेते हैं। आकिरा एकदम से फुल स्पीड में वहां से अपना वैन को लेकर निकल पड़ता है और जो केंचो था वो आकिरा का बाइक को लेकर निकल पड़ता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो वैन उन्होंने चूज किया था, आई मीन चूज तो नहीं, जो लिया था वो बहुत ही बेसिक था। और फिर वो लोग अपने डेस्टिनेशन की तरफ निकल पड़ते हैं। जो शिजुका थी वो आकिरा से कहती है कि ये जो पूरा ज़ॉम्बी एपोकलिप्स है ये सब एक वायरस की वजह से ही हो रहा है और अगर हम इसे जड़ से खत्म करना है तो हमें उसके लिए एक प्रॉपर वैक्सीन ढूंढना होगा या फिर बनाना होगा। और फिर वो लोग ऐसे ही रास्ते से आराम से चल रहे थे, लेकिन तभी शिजुका नोटिस करती है कि सामने ही एक पूरा स्पाइक ट्रैप बिछा हुआ था और वो लोग काफ़ी स्पीड में थे तो वो लोग अपने आप को रोक भी नहीं पाते। और अगले ही मिनट में जैसे ही वो लोग स्पाइक ट्रैप के ऊपर से जाते हैं दोनों बाइक और वैन एकदम स्किड करके गिरता है और जो केंचो था वो एकदम बाइक से छिटक के गिरता है। केंचो को काफ़ी ज़्यादा चोट आ जाता है। आकिरा एकदम से उसके पास जाता है और उसको उठाता है, लेकिन जैसे ही वो पीछे घूमता है वो देखता है कि सडनली काफ़ी सारे बस आ जाते हैं उनके पीछे और बस के ऊपर खड़े थे कुछ अजीब से दिखने वाले गैंग मेंबर्स जो कि बेसबॉल कॉस्ट्यूम में थे। और तभी उनका जो लीडर था, जो गैंग लीडर था, वो अचानक से आखिरा की तरफ देखता है और कहता है कि ये तो तेंदो लग रहा है, है ना। और जैसे ही आकिरा उसकी तरफ देखता है वो एकदम शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि ये जो गैंग लीडर था ये उसका पुराना ऑफिस का ही चीफ था कोसुगी। उसको एकदम से बैक फ्लैश आने लगता है कि कैसे वो उसको एक्सप्लॉइट क्या करता था और कितनी बुरी तरीके से वो उसको ट्रीट क्या करता था, उसको ऊपर हमेशा चिल्लाया करता था। और ये सब बातें सोच के ही आकिरा को एकदम सफोकेशन सा होने लगता है, उसको घुटन सा महसूस होता है और वो एकदम अपना गला को पकड़ लेता है। लेकिन उसी तरफ जो कोसुगी था वो कहता है कि तेंदो, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम इतना देर तक सर्वाइव कर लोगे, बट एनीवेज अभी तुम अपना जर्नी को शायद कंटिन्यू नहीं कर पाओगे क्योंकि तुम्हारा ट्रक का टायर भी फ्लैट है और तुम्हारा दोस्त भी इंजर्ड है। बट तुम जितना मत करो, मेरे पास स्पेयर टायर भी है और मेडिकल एड भी है और साथ ही साथ खाना भी है, और मैं तुम्हारे पुराने बॉस होने के नाते तुम्हें हेल्प तो ज़रूर से करूंगा। और ये सब सुनने के बाद ही जो आखिरा था उसका जितना भी डर था वो सब गायब हो जाता है और वो एकदम खुश हो जाता है। उसको जैसे ही thank you बोलने जाता है जो कोसुगी था वो कहता है कि लेकिन तुम्हें उसके लिए मेरे लिए फिर से काम करना होगा। और ये सुनने के बाद ही आकिरा एकदम शॉक्ड हो जाता है। आकिरा को फिर से वो लाइफ नहीं चाहिए था, लेकिन उसी मोमेंट पे जो शिजुका थी उसको ये पूरा केस समझ में आ जाता है। वो उनका सामने जाता है और कहता है कि तुम लोग असल में एक रैकेट चला रहे हो, है ना, जहाँ पे तुम ऐसे लोगों को पहले इंश्योर करते हो, फिर उनको मैनिपुलेट करते हो और उसके बाद उनको लूट लेते हो। और ये सुनने के बाद जो कोसुगी था वो भी एक्सेप्ट करता है और कहता है कि अभी इस वर्ल्ड में कोई भी लॉ नहीं है, तो फिर मैं जो कहूँगा वैसा ही चलेगा, और वैसे भी तुम्हारे पास मेरा इस ऑफर को एक्सेप्ट करने के बगैर और कोई ऑप्शन भी नहीं है। और मैं और एक बात बता दूं कि तुम्हारे पास ज़्यादा टाइम भी नहीं है। और ये कहते ही जो साइड के झाड़ियों थे वहाँ से काफ़ी सारे ज़ॉम्बीज निकल पड़ते हैं। और उसी तरफ जो कोसुगी था वो कहता है कि आकिरा तो तुम फाइनली डिसाइड कर लो, क्या तुम दो दिन के लिए, सिर्फ दो दिन के लिए मेरे लिए काम करने के लिए तैयार हो? और अगर तुम हाँ बोल देते हो तो तुम्हारा जो फ्रेंड है वो भी यहाँ पे बच जाएगा, नहीं तो ज़ॉम्बीज उन्हें खा जाएंगे। और ये सब सुनने के बाद जो आकिरा था वो एक मिनट के लिए सोचता और कहता है कि ठीक है, मैं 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 तुम्हारे लिए काम करने के लिए तैयार हूँ। आखिर एकदम कांप रहा था, वो ढंग से बोल भी नहीं पा रहा था, लेकिन फिर भी वो इस प्रस्ताव को एक्सेप्ट कर लेता है सिर्फ अपने दोस्त केंचो के लिए। और फिर अगले ही सीन में कोसुगी आकिरा को लेकर चला जाता है अपने कंपनी में, जहां पे वो बताता है कि उसका काम होगा ट्रक से सामान को अनलोड करना और साथ ही साथ जो बैरिकेड है उसको बनाते रहना। और आकिरा देखता है कि वहां पर जितने भी लोग काम कर रहे थे उनका हालत काफ़ी ख़राब था और वो लोग बहुत ही बुरी तरीके से काम कर रहा था, लेकिन आकिरा के पास और कोई ऑप्शन था भी नहीं। और उसी तरफ शिजुका केंचो को पूरी तरीके से ट्रीट कर देती है, लेकिन जो केंचो था वो इस पूरे चीज़ के लिए अपने आप को ही रिस्पॉन्सिबल मान रहा था। लेकिन फिर शिजुका बताती है कि इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है, ये सब उनका ऑलरेडी प्री प्लान चाल था। और उसी तरफ जो आकिरा था वो काम पे लग जाता है और जो काम था वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड था क्योंकि ऊपर से एकदम स्क्रॉचिंग हीट भी था। जो आकिरा था वो अपना डायरी को निकालता है जहाँ पे वो सौ चीज़ें लिखने वाला था और डिसाइड करता है कि मुझे तो अपना लाइफ को अपने वे में ही जीना है। और फिर वो ट्रक में देखता है और उसको दिखता है काफ़ी सारे बियर, और अगले ही मोमेंट पे वो जितना भी बियर था वो सबको फ्रिज के अंदर डालने लगता है और कहता है कि बियर बियर मैं सबको देने वाला हूँ और वो भी चिल्ड बियर, हम डिनर में इसी को खाएंगे। लेकिन तभी जो कोसुगी था वो वहाँ पे आता है और कहता है कि तुम ये क्या कर रहे हो, क्या मैंने तुम्हें ये चीज़ करने के लिए ऑर्डर दिया है? और ये सब सुनने के बाद जो आकिरा था वो एकदम डर सा जाता है और कहता है कि लेकिन मैं मैं, मैं तो ये सबके लिए कर रहा हूँ। लेकिन तभी जो कोसुगी था वो कहता है कि मैं अपना प्रीशियस इलेक्ट्रिसिटी को तुम लोगों के पीछे खर्चा नहीं करने वाला। लेकिन तभी जो आखिरा था उसको फिर से वही सफोकेशन वाला महसूस होने लगता है। लेकिन उसी मोमेंट पे जो दूसरे गैंग मेंबर्स थे वो एकदम पीछे से आ जाता है और कहते हैं कि कोसुगी क्या ये सब बियर हमारे लिए है और हमारे लिए तुम फ्रिज में डाल रहे हो? और ये सब सुनने के बाद जो कोसुगी था वो मन ही मन कोसता है, लेकिन फिर एकदम से अपना रूप को बदल लेता है और कहता है कि हाँ हाँ मैंने ही तो तेंदो को कहा था इन सबको फ्रिज में डालने के लिए ताकि आज रात तुम लोगों को मैं चिल्ड बियर दे पाऊँ, और ये बियर सबके लिए है और ये बेसिकली तेंदो के आने के लिए एक वेलकम पार्टी है, और ऊपर से तुम लोग इस कंपनी के लिए इतना ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हो तो ये सब तुम्हारे लिए एक रिवॉर्ड है। और ये सब सुनने के बाद जो वहाँ पे बाकी गैंग मेंबर्स थे वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। लेकिन जो कोसुगी था वो आकिरा की तरफ एक बहुत ही खतरनाक वाला लुक देता है। जो आकिरा था उसका नज़र बाहर की तरफ जाता है और वो एकदम शॉक हो जाता है क्योंकि जो बाहर था वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा ट्रक को कुछ ज़ॉम्बीज मिलके खींच रहे थे। आखिर कहता है कि तुम तुम ज़ॉम्बीज को ऐसे काम करा रहे हो? और ये सुनने के बाद कोसुगी कहता है कि हाँ, अगर तुम उसे कंट्रोल करना जानते हो तो ज़ॉम्बीज असल में काफ़ी अच्छा वर्कफोर्स बन सकता है, वो लोग कंपनी का इक्विपमेंट है और आखिरा तुम भी कोई डिफरेंट नहीं हो, तुम भी इस कंपनी के लिए सिर्फ एक इक्विपमेंट ही हो और वैसे भी तुम ये सब चिल्ड बियर डिजर्व नहीं करते, तुम सस्ता और एकदम गर्म बियर ही डिजर्व करते हो और तुम यूजलेस हो। और अगर तुम्हें मेरा बात है समझ में आया है तो चुपचाप काम पे वापस लग जाओ। और ये सब सुनने के बाद जो आखिरा था वो एकदम उसका हालत ही खराब हो जाता है और जो कोसुगी था वो वहां से चला जाता है। और उसी तरफ जो केंजो था वो शिजुका से कहता है कि मुझे पता है कि आकिरा को आज बिल्कुल भी पसंद नहीं आने वाला क्योंकि वो अपने बॉस को वैसे भी पसंद नहीं करता था और उसका जो बॉस था वो भी उसे बिल्कुल भी अच्छी तरह से ट्रीट नहीं करता था। और ये सब सुनने के बाद जो शिजुका थी वो कहते हैं कि हाँ, लेकिन तुम कभी भी नहीं भूल सकते, तुम्हें पता रहेगा कि तुम्हें ये लोग अनफेयरली कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन तुम्हारे अंदर से वो डर कभी भी वापस नहीं जाने वाला। और उसी तरफ जो आकिरा था वो फिर से काम पे लग जाता है और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है। तो गाइस मिलते हैं अगले एपिसोड में, till then bye bye, stay safe.